Salman Khan Katrina Kaif की फिल्म टाइगर 3 को सिनेमाघरों में रिलीज हुए 17 दिन पूरे हो चुके हैं। इस फिल्म की शुरुआत भले ही बुलेट ट्रेन की रफ्तार से हुई हो, लेकिन अब घरेलू बॉक्स ऑफिस पर स्पाई यूनिवर्स की ये मूवी कछुए की चाल चलते हुए नजर आ रही है। वर्ल्ड वाइड सफलता की सीढ़ियां चढ़ने वाली टाइगर 3 की इंडिया में कमाई के मामले में हालत खस्ता हो रही है। सोमवार के बाद अब टाइगर 3 का मंगलवार का अर्ली कलेक्शन भी सामने आ गया है। तो चलिए जानते हैं कि मंगलवार को सलमान, कटरीना और इमरान हाशमी की फिल्म ने टोटल कितनी कमाई की है। टाइगर 3 ने बीते वीकेंड पर बॉक्स ऑफिस पर जिस तरह से वर्ल्ड कप के बाद खुद को संभाला था, उसे देखते हुए फैंस को ये उम्मीद थी कि मूवी दोबारा रफ्तार पकड़ेगी। हालांकि अब ऐसा होता नहीं दिख रहा है, क्योंकि सोलहवें दिन यानी कि सोमवार को लगभग 2.60 करोड़ का बिजनेस करने वाली टाइगर 3 के लिए मंगलवार का दिन भी कुछ खास नहीं रहा। सेकनिल की एक रिपोर्ट के मुताबिक तीसरे मंगलवार को फिल्म के कलेक्शन में और ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। इस फिल्म ने मंगलवार को सिंगल डे पर महज 2.25 करोड़ का ही देश भर में बिजनेस किया है। तो वहीं सलमान खान और कैटरीना कैफ की फिल्म टाइगर 3 का घरेलू बॉक्स ऑफिस पर सत्रहवें दिन में अब तक कुल 276.25 करोड़ तक कलेक्शन पहुंचा है। ऐसे में फिल्म का घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ क्लब में शामिल होने का सपना साकार होता हुआ नहीं दिख रहा है। आपको बता दें कि सलमान खान की फिल्म के आसपास टक्कर में कोई अन्य फिल्म नहीं रिलीज हुई थी। हालांकि अब सलमान खान की टाइगर 3 के पास महज 2 दिन ही बचे हुए हैं जब ये फिल्म कमाई कर सकती है, क्योंकि 1 दिसंबर को रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल टाइगर 3 को टक्कर देने के लिए सिनेमाघरों में आ रही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी तमाम बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।